दोस्तों अगर आप YouTube चलाते हो तो है इस वीडियो को पूरा जरूर देखना क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको YouTube के ना कुछ हैसे secret feature बता दे जा रहो जो कि YouTube में होते हैं लेकिन आप लोग दोस्तों उस पे ध्यान नहीं देते ना उसे कभी यूज करते हो इस वीडियो को देखने के बाद definitely आप उन feature का यूज करोगे काफी जाला मज़ा आने वाला है अगर आप भी YouTube चलाते हो तो इस वीडियो को लाइक करो and continue इस वीडियो को देखते रहो So guys आईए मैं आपको YouTube के सभी secret features के बारे में बता देता हूँ and guys आपको बता दू अगर आप चाहते हो आपका internet बहुत कम खर्च हो YouTube वीडियो देखने में तो guys वीडियो को बस देखते रहे है इसका भी solution इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ तो सबसे पहले मैं YouTube को on कर लेता हूँ and guys जो पहले trick है जैसे कि एक example के लिए मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर जैसे कि मालीजी आप YouTube पे कोई भी music सुन रहे हो and जैसे दोस्तों आप home button पे मतलब की चले जाओगे तो आपको भी पता है guys YouTube पे जो आप देख रहेते वो बंद हो जाता है आप देख सकते हो यह बंद हो चुका है लेकिन अगर आप चाहते हो guys बिना कोई application डाउनलोड किये बिना कुछ किये यह जो मतलब की music है इसे background में सुनना मतलब कि आप home button पे रहोगे यहाँ पे कुछ कर रहे होगे फिर भी ओ जो videos है या पे जो music है वो चलती रहे अब आपको क्या करना है ऐसे इसे नीचे करना है नीचे करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे shots दिखाए दे रहे है आपको इसके उबर आना है और यहाँ पे कोई भी एक जो shot है नगा इसे पूरा देख लेना है थोड़ा सव वेट करके यह थोड़ी ही कुछी second के होते हैं आपको भी पता है ज्यादा समय नहीं लगेगा आपको इसे पूरा देख लेना है तो यहाँ पे वेट कर लेते हैं इसे खतम होने तक का मलदब कि इसे skip नहीं करना है देख लीजिए अब यह complete हो चुका है अब आपको यहाँ से ना दोस्तों बैक आना है यहाँ पर आप देख लीजिए बैक आजाए यहाँ से बैक आने के बाद वापिस यह जो music थी इसे दोस्तों आप शुरू से play कर दिजिए यहाँ पर आप देख लीजिए हमने शुरू से इससे जो है यहाँ पर play कर दिया ओके अब यहाँ पर दोस्तों मैं play कर देता हूँ आप देख सकते हो and volume भी आप मतलब कि full कर देता हूँ So guys आपने देखा कैसे हम कोई भी music को background में सुन सकते हैं मुझे तो personally यह सही लगा अब मुझे इतना नहीं पता guys कि यह कोई trick है और फिर glitch है देखते हैं लेकिन आप लोग एक बार जरूर इसे try खरना and नीचे कमराक्स में बताना guys कि यह क्या कोई trick है और फिर glitch है and guys हम मैं आपको second trick बता देता हूँ मालेजिए guys आपके mobile phone में बहुत इकम data है जैसे कि example के लिए आपको डेली का एक GB2 GB3 GB मतलब की जो limited जो प्लान आपने लिया है उतना ही आपको internet मिलता होगा ऐसे में guys अगर आप videos देखते हो movies देखने लगए YouTube पे तो ऐसे में जो आपका internet हो तो ख़तम हो जाएगा तो उसे कैसे कम से कम मतलब की खर्श करोगे YouTube पे तो उसके लिए guys simply क्या करना आपने profile पे आना है and यहाँ पे आ जाना है setting में setting में आने के बाद दोसों यहाँ पे data saver पे आपको click कर देना है दोनों को data saver पे आपको कर देना है यह बहुत important है इसे करने के बाद दोस्तों जो आपका internet है वो बहुत ही कम खर्च होगा अगर मालीजी आपको movie डाउनलोड भी करोगे ना तो आपका जो बोल सकते हो download है वो बहुत ही कम MB का होगा उसके लिए ब अब दोस्तों मैं आपको YouTube के third secret feature के बारे में बता देता हूँ actually secret नहीं है इसके बारे में काफी लोगों को पता है पता होने कि वावजूद guys इसे लोग use नहीं करते हैं आए मैं आपको दिखाता हूँ आखिर हो है क्या setting में आ जाते हैं यहां पे general में यह चीज़ दिखने क को मिल जाएगी यहां पे आप देख सकते हो यह है दोस्तों dark theme इसे काफी लोग जानते हैं कि इससे अगर on करके YouTube को चलाएंगे तो ऐसे में क्या होगा उनके mobile phone का जो battery है वो काफी हद तक से होगा प्लस इससे उनकी आखों पे ज़्यादा फरक नहीं पड़ेगा अगर आप लंबे समय तक YouTube पे वीडियोस देखते हो गाईस तो ऐसे आपकी आखे भी safe रहेंगी मतलब कि इससे आपका दो फायदा है एक तो बैटी बहुत कम खर्च होगी एक आपके आखे safe रहेंगी फिर भी दोस्तों आप लोग इससे on करके नहीं रखते तो आज ही दोस्तों आप ऐसी private वीडियो देखना चाहते हो जिसे आप चाहते हो कि आपके home screen पे आप पिर कहीं पे भी वो search history में ना आए तो ऐसे में गाईस आप ये private बोल सकते हो search या फिर private वीडियो देख सकते हो उसके लिए बस आपको क्या करना पड़ेगा प्रोफाइल पर click करके या तो फिर द देखोगे तो ऐसे में ये बोल सकते हो एक private रहेगा आप तक ही रहेगा and home screen पे आपिर कहीं पे भी search result में नहीं आएगा या फिर second चीज़ दोस्तों आप इसे यहां से पहले बंद कर देता है incognito mode बंद करने बात दोस्तों आप जो बोल सकते हो यह जो search history होता है जैसे कि यह आप यह सारी चीज़े आप देख रहे हो उसे आप बंद कर सकते हो उसे stop करने के लिए simply आपको setting में जाना होगा and यह जो history है इसे दोस्तों आपको यहां से mouse कर देना पड़ेगा रोक देना पड़ेगा तो ऐसे में दोस्तों जो आपकी search history है आप फिर watch history है यह सब आपको मत यह सबी features पसंद आयो होंगे अगर आपको यह वीडियो पसंद आयो हो तो प्लीज आप वीडियो को like और share करना and हमाई channel को subscribe कर देना थैंक्यू गैस बाय बाय टेक केर